श्रीराम जान की मंदिर बड़ा मठ के पुरा तत्व तथा समपत्ती के संरखषन को लेकर वाडवास्यों ने चलाया हस्ताक शरव्यान शासर प्रशासन से कब्ज़ा मुक्त कराने की रखी मांग दुरुक के श्री राम जान की मंदिर बड़ा मठ पारा दुरुक स्थित प्राचिन पुरा तत्व जो करीब 600 वर्ष पुराना मंदिर है जिस मंदिर की संपत्ती सही जमीनों पर हो रहा है अवैत कबजे पर लगाम लगाने शासन प्रशासन से भी मांग की जा चुकी है लेकि मंदिर संपत्ती जैसी चीजें लोगों द्वारा बेजी जा रही है इसी कड़ी में शरीवार को मठ पारा सित मंदिर के वाडवासियों द्वारा शिविल लगा कर हस्ताक्षर अभियान चलाये गया जिसमें आरोप लगाये गया है कि शिराम जान की मंदिर के महंत धर्मिन दास बैशनवद्वारा मंदीर की संपत्ति को गलट धंग से बेजा जा रहा है जिस पर शासन प्रशासन से हस्तक्षेप के जाने की मांग को लेकर हस्ताक्षर अभियान चला जाने की बात ये कही गई जहां थड़े हैं दूर्ग नगर की हिर्दर स्थाल चंडी चौंक माचंडी मंदीर चौंक पर खड़े हैं और यहां पर एक एतिहासिक धरोहर सिर्जाम जान की मंदीर बड़े मठ जो लगभग 600 वर्सों से एक पुरा तात्मिक धरोहर है यह लगभग यह धरोहर को भूमाफ्याओं द्वारा 2017 से खरीदी विद्र किया जा रहा है इसमें हमने पूरा में एक बार और जन्हास्ताक से चला के कलेक्टर में जंदर्शन देकर उनके प्रमाणी करन को रोका था उसके बाद अभी फिर 2022 में कुछ भूमाफ्याओं के निर्मान का रिचालू कराया गया है हाल में ही तो हम लोग उन्हें रोक लगाने के लिए एक हस्ताक्षर अभ्यान आम नागरिक आम सहरार वास्यों से हस्ताक्षर लेकर समर्थन लेकर कलेक्टर को प्रदर्शित करेंगे कि इनको पुड़ा तत्वा के सनक्षण में लिय है जबकि वे उनके सेवक हैं उन तबपती के मालिक नहीं है वो और हम अतिस्ति के रोपने का प्रयास करने के लिए हस्ताक्षर अभ्यान चला रहे हैं ये मंदिर कम से कम 600 साल पुराना है इस तो जो उस समय की राजवेवस्ताओं से डान मिला है जिसके ताम पत्र भी महनतो द्वारा दबा के रखा गया है ताकि उनकी कार गुजारी सामने ना आ सके यह बहुत ही महत्वपूर्ट धरोर है यह और आज से 900 साल पहले कहा थी नजूर आज जित जमीन को अभी वेचा गया है जिसमें सराय के अउसेस हैं और वो हिस्सा ठीक वो हिस्सा वाकी भूमी से हुचा है जिसमें मुख्य मंदिर और मुख्य मंदिर के धर्मशाला और जितनी भी भवन थे आज भी जो इंट पड़े हुई है वह चार सो साल पहले बनती थी आज नहीं कितने चीज बेच चुके हैं अब तक इसमें तो भया हज्जारों एकर जमीन थी इसको गलत तरीके स से वेच्छा गिया इसमें सासेंकी लिवा पर वाहिए निश्चितूरूप जिसको हम प्रमानित कर सकता है क्या चाहते हैं यह चाहते हैं ऍहां कि जैसा अ हर्व यह पूरातत्ति संग बने एक कप्छे पहले घ्ला पुरात्ति संग बने ताकि लूए बढ़का दूरी ठीको भगवान की जमीन यूकि हिंदुला में अप्राप्य वेटा यूम सनरक्षित आदमियम के इंतरगत सुरक्षित है और चुकि भगवान नावाली कि माना गया है उसकी संपत्ति के संरक्षन के लिए ही कलेक्टर को प्रबंधन बनाया गया है ताकि उनकी संपत्ति का इधर सबस्केरण के संनख उसक्षित सामा़ के इध professor वुलिए तो आपना परेचाब में नाए परिकात में अरुन गुक्ता सजग प्रयासदूर हमारा सजगप्रयास में जैसे हम लोग के पहले हम लोग 2017 में भी हस्ताक्षर भी यहां चलाया था हम वह जानकारी लिली दिया को जमीन बिक्री हुई है महंत। सर्वारागार महंत धर्मेंदास वह हो वीक्रता उपस्थित होकर भीक्रियतर को विक्रियतर की है। क्यों है वो विक्रियतर होकर आम मुक्तियार नावा सीफुमार वैस्वक्रियतर बच números द्याना पर POW mort प्रवाणिकरन के लिए भावेदल लगया जो बहुंति तक नंबित था प्रकरन उसके बाद जैसे मामलत धंदा हुआ प्रसासान उसको आपत्ती निराकरिर करते हुए उनके नाम पर प्रमाणिकरन कर देगे आज की डिट्वर भी सेगड़ की संपत्ती के माली खोचोटो इसी तरह यहां देखें के नजूर की संपत्ती सासान द्वारा नजूर की भूमियाब अंटित की गई थी स्रीदाम जान की मंदिर को उस तीस वर्सी पट्टे को तीस वर्सी पट्टा होता है जो की उप्योग मे दी गई है कि मंदिर अपना उप्योग करे उप्योग करे इस लिए दी गई है वो बचा रहा है उसको फिक्री के लिए नहीं दिया गया है यह हम चाहते हैं और इस जमीन में अभी आप सुदाई करेंगे पुरा तत्व कि उसे साब को बिल्कुल मिलेंगे लेकिन मामला दब प्रेंडेसीन निउस के लिए दुरुग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट